I wanted to be here by my side, my tropical.
Livfit tablet के बारे में कुछ जानकारी इस प्रकार है। उपयोग। Livfit Tablet को एक आहार पूरक के रूप में विपणन किया जाता है जो यकृत स्वास्थ्य और विश्रण का समर्थन करता है। ये फैटी लीवर रोग और hepatitis जैसी कुछ यकृत स्थितियों के लिए एक पूरक चिकित्सा के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सामग्री। Livfit Tablet में निम्नलिखित सामग्रियां शामिल हैं। दूध थीज एक्सट्रैक्ट 175 मिलीग्राम, N acetylcysteine 50 milligram, alpha lipoic acid 25 milligram, selenium 40 mcg। अन्य अवयवों में microcrystalline cellulose, croscarmellose sodium, magnesium stearate और सिलिकॉन डाइऑक्साइड शामिल हैं। ये कैसे काम करता है? Livfit Tablet शरीर को एंटीऑक्सीडेंट और अन्य पोषक तत्व प्रदान करके काम करता है जो लिवर के स्वास्थ्य और कार्य में सहायता करता है। मिल्क थीज एक्सट्रैक्ट में सिलिमारिन नामक फ्लेवोनोइड होता है, जिसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं और लीवर की कोशिकाओं को नुकसान से बचाने में मदद कर सकते हैं। एन एसिटाइल सिस्टीन एक एमिनो एसिड है जो एंटीऑक्सीडेंट ग्लूटाथियोन के स्तर को बढ़ावा देने में मदद कर सकता है, जो लिवर डिटॉक्सिफिकेशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अल्फा लिपोइक एसिड एक एंटीऑक्सीडेंट है जो लिवर की कोशिकाओं को ऑक्सीडेटिव क्षति से बचाने में मदद कर सकता है। सेलेनियम एक खनिज है जो शरीर की एंटीऑक्सीडेंट रक्षा प्रणाली में शामिल है। प्रभाव। Livfit Tablet का प्रभाव एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न हो सकता है। कुछ लोगों को लिवर की कार्यक्षमता में सुधार, सूजन में कमी और विश्रण में वृद्धि का अनुभव हो सकता है, जबकि अन्य लोगों को महत्वपूर्ण परिवर्तन नहीं दिखाई दे सकते हैं। हालांकि, शोध बताते हैं कि milk thistle extract, N acetylcysteine, alpha lipoic acid और सेलेनियम के विभिन्न स्वास्थ्य लाभ हो सकते हैं, जिनमें लिवर की क्षति को कम करना, लिवर की कार्यक्षमता में सुधार करना और ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करना शामिल है। दुष्प्रभाव। अनुशंसित खुराक में लेने पर Livfit Tablet को आमतौर पर सुरक्षित माना जाता है। हालांकि, कुछ लोगों को मतली, दस्त और पेट खराब होने जैसे दुष्प्रभावों का अनुभव हो सकता है। दुर्लभ मामलों में एलर्जी प्रतिक्रियाएं हो सकती हैं। यदि आप Livfit Tablet लेने के दौरान किसी प्रतिकूल प्रभाव का अनुभव करते हैं, तो आपको इसका उपयोग बंद कर देना चाहिए और चिकित्सा सहायता लेनी चाहिए। कैसे इस्तेमाल करें? Livfit Tablet की अनुशंसित खुराक आमतौर पर प्रतिदिन एक या दो गोलियां होती हैं, भोजन के साथ या स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर द्वारा निर्देशित। अनुशंसित खुराक का पालन करना और इससे अधिक नहीं होना महत्वपूर्ण है। उपयोग करते समय ध्यान रखने वाली बातें। Livfit Tablet का उद्देश्य किसी भी बीमारी का निदान, उपचार, इलाज या रोकथाम करना नहीं है। यदि आपकी कोई चिकित्सीय स्थिति है या आप दवाएं ले रहे हैं, तो किसी भी पूरक आहार को लेने से पहले स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर से परामर्श करना आवश्यक है। इसके अतिरिक्त, गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं और बच्चों को स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर से परामर्श किए बिना Livfit Tablet नहीं लेना चाहिए।